नमस्कार, मैं हूँ Shashwat Singh. News4Social में आपका स्वागत है। पंजाब में राष्ट्रपति शासन लगने का प्रमुख कारण पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद पंजाब राज्य उग्रवादियों और आतंकवादी संगठनों की तलाश करने के लिए केंद्र से लाचार था। 1987 में पंजाब में काम करने वाले सिख संगठन खालिस्तान कमांडो फोर्स के हाथों 34 हिंदू बस यात्रियों के नरसंहार के बाद राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। राष्ट्रपति शासन दिनों की निरपेक्ष संख्या के संदर्भ में पंजाब 3510 दिनों के लिए राष्ट्रपति शासन के अधीन था, जो लगभग 10 वर्ष है। इसका अधिकांश हिस्सा 80 के दशक में पंजाब में उग्रवाद की ऊंचाई के दौरान था। वास्तव में पंजाब उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस तक लगातार पाँच वर्षों तक राष्ट्रपति शासन के अधीन था। गृह मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार पंजाब कुल 3510 दिनों के लिए राष्ट्रपति शासन के अधीन रहा है, जो किसी भी राज्य के लिए सबसे अधिक है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन 10 बार आया है, सभी राज्यों में अधिकतम। विशेष रूप से भारत के 29 में से 27 राज्य 1950 से कम से कम एक बार राष्ट्रपति शासन के अधीन रहे हैं। संविधान के अनुच्छेद 356 के अनुसार राष्ट्रपति शासन किसी राज्य में लगाया जा सकता है यदि कोई स्थिति उत्पन्न हुई है जिसमें राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुसार नहीं चल सकती है। आमतौर पर राष्ट्रपति शासन तब लगाया जाता है जब राज्य सरकार अपना बहुमत खो देती है या सत्तारूढ़ दल के भीतर विभाजन या गठबंधन सहयोगी द्वारा समर्थन वापस लेने के मामले में। ऐसे उदाहरण भी हैं जो 1970 और 1980 के दशक में सबसे उल्लेखनीय हैं, जहां राज्य सरकारों को विधानसभा में बहुमत होने के बावजूद खारिज कर दिया गया है। चुनाव के बाद के परिदृश्य में राष्ट्रपति शासन भी लागू होता है, जहां कोई भी दल या गठबंधन नई सरकार बनाने की स्थिति में नहीं होता है।
ऐसी स्थितियां भी हैं जहां एक मुख्यमंत्री ने अदालतों द्वारा अयोग्य ठहराए जाने जैसे विभिन्न कारणों से अपना इस्तीफा दे दिया है, जिसके कारण राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था और है। अगर आपको ये हमारे वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए News4Social.